नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। यदि आप SSC GD 2022 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। जैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे वैसे ही सेम टाइप क्वेश्चन आपके लिए मैं इस वीडियो में लेकर आया हूँ। ये क्लास आपकी Reasoning की फर्स्ट रहेगी, लेक्चर नंबर एक रहेगा। और बेसिकली जी बात की जाए यदि तो आपको टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपको मैं दो सौ के आसपास करवा दूंगा Reasoning के। इससे बार भाई कुछ भी नहीं आएगा, जैसे क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा वैसे ही टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर पूछे जाएंगे। यदि वेटेज की बात करते हैं तो आपको पता होगा कि SSC GD के अंदर इस बार का सिलेबस थोड़ा चेंज कर दिया। पैटर्न क्या रहेगा तो Reasoning जो पूछी जाएगी उसके अंदर टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन बीस होंगे, प्रत्येक क्वेश्चन होगा दो नंबर का। इस हिसाब से जो टोटल वेटेज जो टोटल वेटेज कवर करता है आपका Reasoning वो कितना है, फोर्टी मार्क्स, चालीस नंबर हो जाएंगे। तो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा है भाई, तो आप Reasoning को स्किप तो कर नहीं सकते हैं। Reasoning एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपका स्कोरिंग है, काफ़ी आसान सब्जेक्ट है। यदि आप में थोड़ी सी भी समझ है तो आप आसानी से Reasoning के कंसेप्ट को कवर कर सकते हो। तो चलिए बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पहला जो क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से है कि भाई दिए गए शब्दों को उस क्रम में व्यवस्थित कीजिए जिनमें वे शब्दकोश में होते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि कैसे करना है हमें इस क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आसान होते हैं, बस थोड़ी सी आपके अंदर समझ होनी चाहिए। बेसिकली यहाँ पे बात की जाए तो इस तरीके से इन पांचों शब्दों को एक दो तीन चार पाँच को अरेंज करना है जैसे आपको डिक्शनरी के अंदर देखने को मिलते हैं। शब्दकोश का मतलब क्या है सर, डिक्शनरी से रहेगा, ठीक है। तो बेसिकली आपको बता दूं कि ऐसे क्वेश्चन करने कैसे होते हैं। तो आपको मान के क्या चलना है कि हमें सर छोटे से बड़े की तरफ बढ़ना है। अब भाई छोटा क्या है बड़ा क्या है, तो हमें करना क्या है बेसिकली ए से जेड की तरफ जाना है, ए से जेड की तरफ जाना है। ए छोटा है जबकि जेड क्या है सबसे बड़ा है। यदि मैं पूछ लूं कि बताओ ए और बी में छोटा कौन है बड़ा कौन है, तो आप आसानी से बता दोगे कि सर ए जो है वो छोटा है और बी क्या है बड़ा है। यदि मैं आपसे पूछ लूं कि बताओ बी और सी में बड़ा कौन है छोटा कौन है, तो आप बता दोगे कि सर बी छोटा है सी बड़ा है, क्योंकि सी का नंबर बाद में आता है। तो कुछ इसी तरीके से आपको सिस्टमेटिक वे में अरेंज करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। सबसे पहले देखिए एक दो तीन चार पाँच, पांचों पॉइंटों के अंदर पहला पहला लेटर क्या है सर? पहला पहला तो प्यार होता है, नहीं भाई प्यार नहीं होता है। पहला पहला आपको लेटर देखना है किसके अंदर, डिक्शनरी के अंदर देखना है। तो सबसे पहले तो सर सभी के अंदर क्या है, एल है। तो भैया सबसे पहले एल है तो क्या रहेगा आपका, पांचों ही सही है उस हिसाब से। तो अब बढ़ते हैं सेकंड लेटर की तरफ। सेकंड में देखो सभी के अंदर क्या है सर, आई है। एल के बाद में सभी में क्या है, आई है, तो ये भी आपका कोई दिक्कत नहीं है। चलो और आगे बढ़ते हैं। तीसरे लेटर की तरफ मैं जब गया तब क्या है, आंकड़े चेंज हो चुके हैं। कैसे, फर्स्ट में एम है, सेकंड में भी एम है, तीसरा, थर्ड में एन है, फोर्थ में क्या है सर, एल है, उसके बाद में पांच में क्या है सर, बी आ चुका है। अब तीसरे तीसरे लेटर को यदि मैंने पकड़ा तो एम एन एल और बी मेरे को देखने को मिला। तो बताओ भाई इन सब में सबसे छोटा कौन है? सर सबसे छोटा रहेगा बी रहेगा। क्या रहेगा, सबसे छोटा रहेगा बी। तो भैया यहां से इसको कट कर दो कि सबसे पहले कौन सा आ जाएगा, पांच वाला आ जाएगा। तो मैंने क्या लिखा सर, मैंने पांच लिख दिया। अब उसके बाद में बढ़ते हैं।
सर बी के बाद में इनमें से कौन सा आएगा? सर बी के बाद में तो इनमें से कौन सा आएगा? एल आता है, है ना। हमें क्या देखना है? हमें एम को देखना है, हमें इस एम को देखना है, हमें इस एन को देखना है और इस एल को देखना है। तीसरे तीसरे लेटर को मैं देख रहा हूँ। तो सर बी के बाद में एल आएगा तो चौथा आ जाएगा, इसको भी सर कट कर दो और यहाँ लिख दो चार। उसके बाद में बात करते हैं, उसके बाद में आता है सर एम आता है, है ना। क्या आएगा? एल एम एन आता है, तो पहले एम आएगा, लेकिन सर एम तो दो में है, फर्स्ट वाले में भी एम है, सेकंड वाले में भी एम है। तो अब क्या आएगा? अब बढ़ते हैं फोर्थ लेटर की तरफ। फोर्थ में देखो यहाँ पे बी है जबकि यहाँ पे पी है। बी और पी में से पहले कौन सा आएगा? सर पहले तो बी आता है, तो इसको भी कट कर दो यहाँ से, ये आ जाएगा आपका तीसरे स्थान पर, यानी कि पाँच चार एक बन जाएगा। उसके बाद में सर कौन सा आएगा? सेकंड वाला आएगा, तो मैंने यहाँ पे सेकंड लिख दिया। उसके बाद में तो भैया एक ही बचता है, कौन सा बच गया? तीन। तो इस हिसाब से आपको अरेंज करना है, पाँच चार एक दो तीन। ये कहाँ है भाई? ऑप्शन नंबर ए के अंदर है, तो ये वाला आपका सही जवाब हो जाएगा। तो आपको देखना क्या है सर, हमें तो छोटे के से लेके और बड़े की तरफ बढ़ना है, पहले छोटा आएगा फिर बड़ा आएगा, ऐसे ही आपको वन बाय वन करके लेटर देखना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन इसी तरीके से सोल्व होते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दूसरे क्वेश्चन में क्या दिया है कि भाई यदि प्लस का अर्थ है भाग, माइनस का अर्थ है गुणा, भाग का अर्थ है प्लस और गुणा का अर्थ क्या है? माइनस है, तो निम्नलिखित व्यंजक का मान क्या होगा, ये आपसे पूछा है। तो ऐसे क्वेश्चन को आपको कैसे सोल्व करना होता है, देखो यदि लिखा है कि बताओ यदि प्लस का अर्थ है भाग, तो आपको लिखना कैसे है सर, ये प्लस है और इसका अर्थ क्या है? भाग है, मैंने प्लस को भाग माना। उसके बाद क्या है, माइनस का अर्थ है गुणा, यहाँ पे मैंने माइनस लिखा, इसका अर्थ क्या है सर, गुणा हो जाएगा, यानी कि मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। उसके बाद में सर लिखा है कि भाग का अर्थ है प्लस, तो यहाँ पे भाग है भाई और इसका अर्थ क्या है सर, प्लस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और लास्ट में क्या है, गुणा का अर्थ है माइनस, तो मैंने यहाँ पे गुणा किया, इसका अर्थ क्या है सर, माइनस हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन सोल्व करना है। तो बेसिकली क्वेश्चन में दिया क्या है सर, दिया है आठ माइनस एक भाग बहत्तर प्लस में आठ गुणा में तीन, ये क्वेश्चन हमें दिया है। तो बेसिकली करना क्या है भाई, सबसे पहले देखो क्या है, आठ माइनस एक है ना, तो मैंने आठ का तो आठ लिख दिया, उसके बाद माइनस है, परंतु माइनस का अर्थ क्या है सर, माइनस का अर्थ तो यहाँ पे गुणा लिखा है, अभी हमने पढ़ा है, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, क्या आ जाएगा एक। उसके बाद में है भाग बहत्तर, सर भाग का अर्थ तो क्या है, प्लस है, तो मैं यहाँ पे प्लस कर दूंगा, प्लस सेवेंटी टू हो जाएगा। उसके बाद में आगे बढ़ो, बेहतर प्लस में आठ दिया है, लेकिन प्लस का मतलब तो सर भाग है, तो मैं यहाँ पे भाग आठ कर दूंगा। उसके बाद में बात करते हैं सर गुणा तीन दिया है, लेकिन गुणा का मतलब तो भाई माइनस से है, तो यहाँ पे मैं माइनस कर दूंगा। तो ये आपका क्या बन चुका है, एक सीक्वेंस बन चुकी है। इसको आपको अब सोल्व करना है। सोल्व कैसे करना है तो वो भी आपको पता होना चाहिए। हम फॉलो करते हैं बोर्ड मास को, किसको फॉलो करते हैं, एक फॉर्मूला है बोर्ड मास, इसको हम फॉलो करते हैं। तो सबसे पहले ब्रैकेट सोल्व होती है, उसके बाद में ब्रैकेट ऑफ डिविडेशन, यानी कि हम पहले डिवाइड वाला पोर्शन करेंगे। तो इसमें क्या है, सेवेंटी टू डिवाइड बाई एट है, ये वाला पहले सोल्व करेंगे। तो क्या आएगा सर, हमारे पास आएगा आठ गुना में एक प्लस में बहत्तर को जब हमने आठ से डिवाइड किया तो आठ नीम बहत्तर होता है, तो यहाँ पे क्या आएगा सर, नौ आ जाएगा, माइनस में तीन हो जाएगा। इतना तो हमने कर लिया सर। उसके बाद में क्या होगा, उसके बाद में होता है एम, एम का मतलब होता है मल्टीप्लाई, यानी कि हम क्या करेंगे अब गुना वाला सोल्व करेंगे। अरे आठ गुना में एक है तो आठ ही हो जाएगा और प्लस में नौ है, माइनस में क्या है तीन है। उसके बाद में सर क्या सोल्व करेंगे, उसके बाद में भाई एस है, एस का मतलब होता है सम करना, जोड़ना। तो नौ और आठ क्या हो जाएंगे भाई, सत्रह हो जाएंगे, माइनस में तीन है। अब करना क्या सर, लास्ट में क्या रहेगा, लास्ट में सर हमारे पास में क्या रहेगा, बोर्ड मास होता है एक्चुअली ना, एम ए एस होता है। लास्ट में क्या करना पड़ेगा हमें, सब्ट्रैक्शन करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा। तो घटाएंगे तो क्या करना पड़ेगा, सत्रह में से तीन गई सर फोर्टीन हो जाएंगे, चौदह क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। तो कहाँ लिखा है सर, ऑप्शन नंबर ए देखिए fourteen, fourteen is the right answer.
इस तरह के क्वेश्चन आपको ऐसे ही सोल्व करने होते हैं। उसके बाद देखिए नेक्स्ट, एक निश्चित कूट भाषा में लिली का अर्थ है 116, लोटस का मतलब है 174 के रूप में कूटबद्ध किया जाता है, तो उसी भाषा के अंदर टूलिप को कैसे कूटबद्ध किया जाएगा ये आपसे पूछा है। ऐसे क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना होता है, तो इसके लिए आपको बेसिकली करना क्या है, यदि आपको प्रत्येक लेटर का क्रमांक पता है, जैसे एक ए जो आपका होता है, ए का क्रमांक एक होता है, उसके बाद में बात करते हैं तो बी का क्रमांक दो होता है क्योंकि बी दो नंबर पे है, इस तरीके से सी तीन पे होता है, डी चार पे होता है, ऐसे करते करते जो जेड है वो आपका छब्बीस पे होता है क्योंकि छब्बीस लेटर होते हैं। तो आपको प्रत्येक लेटर का क्रमांक यदि पता है तो ऐसे क्वेश्चन आप आसानी से सोल्व कर लोगे। यदि पता है तो ओके रिपोर्ट है, यदि नहीं भी पता है तो आप जो रफ नोटबुक आपकी होती है उसके अंदर आप इनको लिख लीजिए, उसके बाद में आपको कुछ याद हो जाएंगे, कुछ आप देख के भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ, कैसे करना है। तो मैंने क्या लिखा कि लिली का जो अर्थ है, क्वेश्चन में क्या दिया है, लिली का जो अर्थ है वो क्या है, वन वन सिक्स, एक सौ सोलह है। तो पहले तो आप इनके क्रमांक लिखते हैं, जैसे एल की बात करते हैं, एल कितने पे आता है सर, एल तो आता है बारह पे, आप करके देखना अपने पास से, एल बारह पे आता है। उसके बाद में सर आई की बात करते हैं तो आई आता है नौ पे, मैंने नौ लिखा। उसके बाद में एल कितने पे, अगेन बारह पे आता है, और वाई कितने पे आता है सर, ये तो पच्चीस पे आता है। अब हमारे पास में क्या है सर, बारह है, नौ है, बारह है और पच्चीस है। अब करना क्या है, इसको हमें एक सौ सोलह बनाना है। कैसे बनेगा, यदि मैं इनको ऐड करता हूँ, यदि मैं इन सभी को ऐड करता हूँ तो मेरे पास में जो रिजल्ट निकल के आएगा वो क्या आता है भाई, फिफ्टी एट आ जाएगा। यदि मैं सभी को जोड़ता हूँ तो फिफ्टी एट हो जाएगा। सर एक सौ सोलह तो अभी भी नहीं बने हैं, तो क्या करना पड़ेगा सर, यदि मैं इसको दो से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो अट्ठावन गुणा दो कितने होते हैं सर, एक सौ सोलह हो जाते हैं। तो पहले वाला तो हमने निष्कर्ष निकाल लिया। चलो आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्या दिया आपके सामने, लोटस को 174 के रूप में कूटबद्ध किया जाता है। अब लोटस को देखते हैं भाई, एल कितने पे आएगा सर, एल तो बारह पे आता है, हम पढ़ चुके हैं पहले। ओ पंद्रह पे आता है, उसके बाद में टी ट्वेंटी यानी कि बीस पे आता है, उसके बाद यू आता है इक्कीस पे और एस आता है सर उन्नीस पे। अब करना क्या है, सेम वही काम करना है जो अपन ऊपर किया। क्या करना है भाई, सभी को हम प्लस कर देंगे, ऐड कर देंगे। जब हमने सभी को ऐड किया तो हमारे पास में जो रिजल्ट निकल कर आया वो कुछ ऐसे आया, एटी सेवन निकल के आया। सर हमें तो बनाना क्या है, वन सेवेंटी फोर बनाना है, अभी तो एटी सेवन बना है। अरे भाई ऊपर क्या किया सर, ऊपर तो आपने इन सभी को जोड़ के दो से मल्टीप्लाई कर दिया, तो बस यही चीज़ यहाँ पे करनी है। एटी सेवन को मैंने जब दो से मल्टीप्लाई किया तो क्या बन गया मेरे पास में, वन सेवेंटी फोर बन गया, जो कि बिल्कुल सही बैठता है। तो लिली एक सौ सोलह बन गया, लोटस क्या बन गया वन सेवेंटी फोर, सीक्वेंस में पता है तो लास्ट वाला भी कर देंगे। अब करना क्या है सर, टूलिप को बनाना है, क्या बनेगा, तो भाई टी किस पे आएगा सर, टी ट्वेंटी होता है, ठीक है। उसके बाद में मुझे जोड़ना है, you sir इक्कीस पे आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एल सर बारह पे आता है, आई आता है सर नौ पे, उसके बाद में प्लस लास्ट में क्या रहेगा सर, पी आता है सोलह पे। यदि मैं इन सभी को जोड़ता हूँ बीस इक्कीस, उसके बाद में बारह नौ और सोलह, इन सभी को जोड़ा तो क्या आएगा सर, वन हमारे पास में सेवेंटी एट आता है। क्या आता है सेवेंटी एट, इन सभी को जोड़ने से प्राप्त होता है। अब क्या करना है सर, अब तो हमें दो से मल्टीप्लाई करना है, कर दो भाई, दो से मल्टीप्लाई क्या आएगा हमारे पास में जो आंसर आएगा वो आठ दूनी सोलह का छः, एक सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, यानी कि वन फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। बताओ भाई वन फिफ्टी सिक्स कहाँ पे ऑप्शन में, sir option number D right answer हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन को आपको इस तरीके से सोल्व करना पड़ता है। जरूरी नहीं है कि ऐसी ही सीक्वेंस बैठेगी, सीक्वेंस आपकी कुछ और हो सकती है, लेकिन आपको तरीका पता है, कंसेप्ट क्लियर है तो क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन।
इसमें करना क्या है, अक्षरों के उस संयोजन का चयन कीजिए जिसे दी गई श्रृंखला में रिक्त स्थानों में क्रमिक रूप से रखने पर श्रृंखला पूर्ण हो जाएगी। ये आपको करना है। तो बेसिकली दिया क्या है, एक आपके सामने श्रृंखला है, इसमें क्या है भैया, K dash T G B dash L T G dash K L dash G B K L T dash B. भाई मैं तो पागल हो गया ना, कितनी लंबी श्रृंखला है, इसको पढ़ते पढ़ते। अब करना क्या है इसके अंदर, बेसिकली मंत्र पढ़ते हैं ना, मंत्र पढ़ते हैं। चलो देखो अरेंज करना है हमको, सीक्वेंस बनानी है। तो अब ऑप्शन के हिसाब से यदि मैं देखता हूं तो पहला पहला लेटर जो आपका वो सब क्या है भाई, एल है। तो एल है तो क्या करना पड़ेगा सर, पहले में तो हम एल को फिट कर देंगे। क्या करेंगे, एल को फिट कर देंगे। यदि पहले में मैंने एल को फिट किया तो क्या बन जाएगा सर, ये तो बन गया के एल, उसके बाद में टी जी बी, सर ये मेरे पास में बन गया के एल टी जी बी, इसको माइंड में सेट कर लो। उसके बाद में सर क्या करेंगे, उसके बाद में सर अगेन क्या हमारे पास में डैश आ चुका है। अब क्या भरें, अरे एक बार के को भर के देखते हैं ना। यदि मैंने दोबारा से इसके अंदर के को भरा तो उसके बाद क्या है सर, के के बाद तो एल है, फिर टी है, फिर जी है, तो उसके बाद क्या बन गया ये के है सर हमारे पास में, के के बाद एल है, फिर टी है, फिर जी है। उसके बाद सर क्या आएगा, तो ऊपर वाला देख लो भाई, ऊपर वाले में क्या है सर, बी है। यदि मैं यहाँ पे बी को रख दूँ तो हमारे पास में कुछ सेम सेम बन गया। ऊपर भी क्या है के एल टी जी बी है, उसके बाद भी क्या बन गया के एल टी जी बी बन गया। ऐसे ही श्रृंखला को हमें कंप्लीट करना है। हमें सर क्या बन गया, हम लय पकड़ चुके हैं, हमें पता लग गया कि काम कैसे करना है। सेकंड में के भरा मैंने, तीसरे में क्या आएगा सर, यहाँ तो बी आ जाएगा, कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद देखो दोबारा से के आ गया, फिर के है एल है, एल के बाद सर क्या आएगा सर, उसके बाद तो टी आता है, टी जी बी, फिर क्या है सर, के है एल है टी है, सर यहाँ पे जी आ जाएगा, फिर बी है। तो हमारे पास में पांचों स्थान भर चुके हैं। एल के बी टी जी कहाँ पे है भाई, L K B T G option number A में है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखो हमारे पास में चार चीज़ें बन गई ना, हमारे पास में चार अलग अलग चीज़ें बन गई और सब क्या है सीक्वेंस सेम फॉलो कर रही है, के एल टी जी बी फॉलो कर रही है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ए वाला राइट हो जाएगा। आशा करता हूँ भी आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। इसकी पीडीएफ मैं आपको world awareness टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दूंगा, इसको ज्वाइन कर लेना। ऐसे ही सीक्वेंस हम करते जाएंगे, Hindi पढ़ेंगे हम, English भी पढ़ेंगे हम, उसके अलावा gk पोर्शन करेंगे, Reasoning करेंगे, तो हम सारे के सारी चीज़ें पढ़ेंगे, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। आपको बस इसके साथ में जुड़ना है। यदि पहली बार आप चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बाकी आपका जो भी ग्रुप है, जो भी फ्रेंड सर्कल आपका, उसमें वीडियो को शेयर कर दो, पहुँचा दो। अगला क्वेश्चन, इसमें क्या दिया है देखो, छह व्यक्ति ए बी सी डी ई और एफ एक पंक्ति में उत्तर दिशा के सम्मुख बैठे हैं। बस इतना ही पढ़ो एक बार के लिए। करना क्या है भाई, छह व्यक्ति है, कोई दिक्कत नहीं है। छह व्यक्तियों के नाम क्या है सर, ए है, बी है, सी है, डी है, ई है और एफ है, ये तो छह हो गई। एक पंक्ति में एक कतार के अंदर क्या कर रखा है इन्होंने, उत्तर दिशा के सम्मुख बैठे हैं। तो मैंने एक कतार बना दी, ये क्या बन गई सर, ये कतार बन चुकी है, एक पंक्ति बन चुकी है, इसके ऊपर छह व्यक्ति हैं। इनका सम्मुख का मतलब है कि किस ओर मुख करके बैठे हैं सर, इनका मुख उत्तर दिशा की तरफ की तरफ है। तो उत्तर दिशा आपकी हमेशा और हमेशा कौन सी होती है, ये वाली डायरेक्शन होती है, ऊपर वाली नॉर्थ, यानी कि सारे के सारे इस दिशा में मुख करके बैठे हैं। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे बढ़ना है, अब क्या करना है सर, अब पहला जो पोर्शन है उसमें क्या दिया है कि सी एफ के बाएं दूसरे स्थान पर बैठा है। तो सबसे पहले समझो भाई ये बायां चीज़ क्या है। तो यदि आप शर्ट पहनते हो तो आपको पता है कि जो आपकी जेब होती है ना, जेब वो बाई साइड होती है आपकी ना, बाई साइड होती है। अभी तो खैर मॉडर्न ज़माना है तो जो जेब होती है वो दोनों साइड होती है, परंतु हम जब स्कूल जाते थे तो स्कूल की जो ड्रेस थी उसमें आपको पता है कि जो जेब थी वो सिंगल थी और बाएं साइड होती थी। अब आपको माइंड में सेट होगा कि सर बाएं साइड तो हमारी ये वाली हो जाएगी, इस साइड वाली जो मैंने अभी तीर किया है, निशान किया है, ये साइड कौन सी है सर, बाईं साइड हो जाएगी। ठीक है, अब आगे बढ़ो, क्या है, सी जो है वो एफ के बाएं दूसरे स्थान का पड़ोसी है।
यानी कि दूसरे स्थान पर बैठा है। तो मैंने कतार लिए, इस कतार के अंदर मैंने क्या किया, जो सी है वो एफ के बाय दूसरे, तो ये मैंने एफ लिया यहाँ पे, यदि ये एफ है तो इसके बायां कौन सा है सर, ये वाली साइड हो जाएगी भाई, तो दूसरे स्थान पर क्या बैठा है, सी बैठा है। तो हमें करना क्या पड़ेगा एक्चुअली, अब हमें करना ये है सर कि जो एफ है हमारा, तो इस एफ के इस एफ के दूसरे स्थान पर सी बैठा है, तो एक स्थान मैंने खाली छोड़ दिया यहाँ पे, अगले स्थान पर कौन बैठा है सर, सी बैठा है, ये मैंने सी को बिठा दिया यहाँ पे। एक बार दोबारा पढ़ो कि सर सी एफ के बाएं, तो ये एफ है, इसके बायां साइड ये हो गई, सी कौन से स्थान पर बैठा है सर, दूसरे स्थान पर बैठा है, तो एक स्थान मैंने खाली छोड़ दिया, दूसरे पे मैंने सी को बिठा दिया। यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखो ए डी और सी का निकटतम पड़ोसी है। अब जो भाई ए है ना, ए ये सी का भी निकटतम पड़ोसी है और डी का भी निकटतम पड़ोसी है। तो यदि मैंने यहाँ पे ए को बिठा दिया, यदि मैंने यहाँ पे ए को बिठा दिया तो मेरे को पता लगा कि सर ए के एक साइड में तो सी है, तो दूसरी साइड में क्या रहेगा सर, दूसरी साइड में तो डी हो जाएगा, क्या रहेगा, डी हो जाएगा। तो कुछ हमारा किस प्रकार बन गया सर, हमारा कुछ ऐसा बन गया कि यहाँ पे एफ बैठा है, बीच में एक स्थान क्या है भाई, खाली है, उसके बाद में सर सी बैठा है, उसके बाद में ए हो गया, उसके बाद में क्या है, डी हो गया हमारे पास में, ये डी हो गया यहाँ पे, ठीक है। दोबारा पढ़ो इस लाइन को, क्या लिखा है कि जो ए है, ये जो ए है डी और सी का निकटतम पड़ोसी है, तो ए के एक साइड में हमने डी को बिठा दिया, एक साइड में सी पहले से था, तो यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं है, ये यहाँ पे हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। आगे बढ़ो, ई जो है वो ए के बाएं बैठा है। अब ए कहाँ है भाई, ये सर ए है, ए का बायां कौन सी साइड होगी सर, बाएं तो ये साइड हो जाएगी जहाँ पे मैंने एरो का निशान लगाया है। तो जो आपका ई है वो ए के बाएं है, तो ए के बाएं स्थान पे साइड में तो डी बैठा है, इसके आगे कौन बैठा है सर, यहाँ पे तो ई बैठा है, तो ये भी आपका कंप्लीट बैठ जाता है, सही फिट बैठता है कि जो ई है ना वो ए के बाएं साइड बैठा है, बिल्कुल सही बात है। उसके बाद पढ़ो, लेकिन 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 बी जो है वो बी ए के दाएं बैठा है। अब ए कहाँ है भाई, ए तो ये है, इसके दाईं साइड कौन सी हो जाएगी सर, ये वाली साइड हो जाएगी, इधर वाली साइड हो जाएगी दाईं। यहाँ पे कौन बैठा है सर, सर यहाँ पे तो बी बैठा है। अब देखो एक स्थान खाली पड़ा है पहले से, तो बी कहाँ है, ऑफकोर्स यहीं पे बैठा होगा, तो बी बैठा है यहाँ पे। अब पूछा क्या है, अब हमने सब कुछ कंप्लीट कर लिया है, आपसे पूछा ये है भाई निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति अंतिम छोर पर बैठा है। ऑप्शन देख लो, ए बी है, सी सी एफ है, क्या है ये, ए सी है या फिर ई और एफ है। आपसे पूछा क्या है कि अंतिम छोरों पे कौन बैठे हैं, तो एक साइड में हमें पता है सर ई बैठा है और दूसरी साइड में एफ बैठा है। ई एफ किस में है भाई, ऑप्शन नंबर डी के अंदर है, तो ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन आपको ऐसे ही करने होते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है देखो, उन संख्या युग्मों को ज्ञात कीजिए जो दिए गए स्वरूप में उपयुक्त होंगे। आपको दिया क्या है, 14 है, 22 है, 49 है, 174 है, 517 है, आगे है क्वेश्चन मार्क। आपको बताना है कि इस क्वेश्चन मार्क पे क्या आएगा, इनको अरेंज करना है आपको, देखना है कि कैसे आपस में रिलेटेड कर, रिलेशन इनका है आपस में, वैसे ही आपका क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आ जाएगा। तो देखते हैं क्या करना पड़ेगा। तो यदि मैं क्या करता हूँ, यदि मैंने बाईस में से चौदह को घटाया, सबसे पहले घटा के ही देखते हैं, बाईस में से जब मैंने फोर्टीन को घटाया तो मेरे पास में उत्तर क्या निकल के आया सर, उत्तर आया एट, क्या आया भाई, आठ आया। तो बाईस में से मैंने जब चौदह को घटाया तो आठ आया। उसके बाद में जब मैंने उनचास में से बाईस को घटाया तो मेरे पास में सत्ताईस निकल के आया। उसके बाद में जब मैंने 174 में से 49 को घटाया तो उत्तर आया 125, 125।
उसके बाद जब मैंने 517 में से 174 को घटाया तब मेरे पास क्या आया सर, 343 आया, 343। अब एक बार सोच के देखो कि भैया आपको कुछ सीक्वेंस नजर आ रही है क्या, कुछ ना कुछ तो आपको नजर आ रहा है कि जैसे 8 की बात करते हैं तो सर ये 2 का क्यूब होता है ना, 2 का क्यूब, 2 दूनी 4 दूनी 8। 27 की बात करता हूँ तो सर ये 3 का क्यूब होता है, 3 3 होती है 27, बिल्कुल सही बात है। सर जब मैं 125 को देखता हूँ तो सर ये 5 का क्यूब होता है, पंजो पंजो पच्चीस है, पच्चीस पंजा एक सौ पच्चीस होते हैं। सर जब मैंने 343 को देखा तो सर ये 11 का क्यूब होता है, ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस ग्यारह तीन सौ तिरालीस हो जाएंगे, सॉरी 7 का, किसका होता है, 7 का क्यूब होता है, सत्तर सत्तर उनचास, उनचास सत्ते तीन सौ तिरालीस हो जाएंगे। तो बेसिकली हमें यहाँ पे क्यूब देखने को मिल रहे हैं। तो इसके आगे फिर किसका क्यूब मैं करूँ, तो मैंने 2 का किया, 3 का किया, 5 का किया, 7 का किया। तो बेसिकली सारी जो आपको दिख रहे हैं ये सारी क्या है, अविभाज्य संख्या है। तो आगे भी हमें क्या लेना पड़ेगा, अविभाज्य संख्या को लेना पड़ेगा। अब 9 तो करेंगे नहीं क्योंकि 9 तो आपका 3 से डिवाइड हो जाती है। तो उसके बाद क्या आएगा, 11 आएगा ना, 7 के बाद में 9 आपका स्किप करना है, नहीं लेंगे, उसके बाद आपको 11 लेना पड़ेगा। तो बेसिकली 11 का यदि मैं करता हूँ क्यूब, 11 का क्यूब किया तो क्या आएगा भाई, 11 11 121, 121 को 11 से करूंगा तो 1331 आ जाएगा। आप करके देख लेना नोटबुक के अंदर आपको समझ आ जाएगा, 1331 होगा 11 का क्यूब। तो अब करना क्या है सर, करना हमें ये है भाई कि 517 में 1331 को मैं जोड़ दूंगा, क्या कर दूंगा, जोड़ दूंगा। तो जब मैंने 517 इसमें ऐड किए तो क्या आएगा, 7 और 1 8 हो जाएगा भाई, 3 और 1 4 हो जाएगा, 5 3 क्या हो जाएगा, 8 हो जाएगा, और लास्ट में क्या है, 1 हो जाएगा। 1848 मेरे पास में रिजल्ट निकल कर आ चुका है। तो यदि मैं यहाँ पे ऑप्शन की जगह ऑप्शन नंबर 4 में देखूँ 1848 रहेगा। यदि मैं इसको क्वेश्चन मार्क की जगह सेट कर देता हूँ और आप अब करके देखते हो कि 1848 में से मैंने 517 को घटाया तो 1331 आया, जो कि 11 का क्यूब बैठ जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन आपको इस तरीके से सोल्व करने पड़ते हैं। हालांकि इसका तो जो रूल रहा वो कुछ ऐसा रहा कि हमने क्यूब करनी पड़ी, हो सकता है किसी क्वेश्चन में स्क्वायर करना पड़े, किसी में माइनस करना पड़े, किसी में मल्टीप्लाई करना पड़े, तो वो आपके अलग अलग तरीके होते हैं ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करने के। लेकिन आपको सबसे पहले घटा के देखना पड़ेगा। घटाने से हमें हमें यहाँ पे पता लग गया कि भैया सबके क्यूब बन रहे हैं, 8 2 का क्यूब बना, 27 3 का क्यूब बना, 125 5 का क्यूब बना, 343 7 का क्यूब बना, तो सारी की सारी अविभाज्य संख्या है। तो आगे कौन सी आएगी सर, 11 आएगी, तो 11 का क्यूब 1331 होता है। तो इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को आसानी से बड़े आराम से सोल्व कर लिया। आज का भाई सबसे लास्ट क्वेश्चन आपको करना क्या है, पूछा क्या है, उसको ध्यान से पढ़ो। यदि आप क्वेश्चन को बड़े ही प्यार से ध्यान से आराम से पढ़ते हो तो कोई दिक्कत तो आपको होने वाली नहीं है। चलो करते हैं, क्या पूछा देखो, उस विकल्प का चयन कीजिए, इन चारों में से चयन करना है जो तीसरी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है। अब इसमें आपको टोटल संख्या कितनी है सर, 6 है, 1 2 3 4 5 और 6, 6 संख्या हमारे पास में। अब पूछा क्या है कि बताओ उस विकल्प का चयन करना है जो तीसरी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है, इस तीसरी संख्या से संबंधित है, यहाँ पे आएगी चौथी, ठीक है। जैसे दूसरी संख्या पहली संख्या से, ये दूसरी संख्या पहली संख्या से संबंधित है और छठी संख्या पांचवी संख्या से संबंधित है, ये छठी पांचवी से संबंधित है। तो आपको करना क्या है बेसिकली, आपसे पूछा ये है कि भाई जैसा इनका रिलेशन है और जैसा इनका रिलेशन है उसी प्रकार इन दोनों का रिलेशन क्या होगा, ये आपसे पूछा है। तो पहले में करते हैं, पहले में क्या होगा, तो आप प्लस कर लो माइनस कर लो, उससे कुछ भी रिजल्ट नहीं निकल के आएगा। ये क्वेश्चन कैसे सोल्व होगा, इसमें देखो स्टार्टिंग क्या सर 54 है, अनुपात में क्या है सर, फोर्टी वन है। यदि मैं पाँच का स्क्वायर करता हूँ तो सर पंचो पंचो पच्चीस हो जाएंगे ना। यदि मैं सर चार का स्क्वायर करता हूँ तो चार चौके सोलह हो जाएंगे, और यदि मैं पच्चीस और सोलह को ऐड करता हूँ, जोड़ता हूँ, तो रिजल्ट क्या आएगा सर, फोर्टी वन आ जाएगा। इस तरीके से सोल्व हुआ। वैसे ही मैं क्या करूँगा, इस पांचवीं और छठी संख्या को सोल्व करने का प्रयास करता हूँ। तो यहाँ पे क्या है भाई, सिक्स है, यहाँ पे क्या है मेरे पास में सिक्स है, फाइव है, उसके बाद में अनुपात सिक्स वन है। तो यदि मैंने छः का स्क्वायर किया तो छः को छः को छत्तीस हो जाएंगे, यदि मैंने पाँच का स्क्वायर किया तो पंचो पंचो पच्चीस हो जाएंगे, यदि मैं दोनों को जोड़ देता हूँ छत्तीस और पच्चीस को तो क्या आएगा, सिक्सटी वन आएगा, क्योंकि पाँच छः ग्यारह, एक तीन दो पाँच और एक छः, एक छठ हो जाएगा। उसके बाद में इसको सोल्व करके देखो, मेरे पास में क्या है सर, सेवेंटी फोर है, अनुपात में क्वेश्चन मार्क है। तो यदि मैं सात का स्क्वायर करता हूँ तो सतु सतु उनचास हो जाएगा, यदि मैं चार का स्क्वायर करता हूँ तो प्लस में चार चौके सोलह हो जाएगा, और नौ और छः पंद्रह हो जाएंगे, एक लगा, उसके बाद में चार पाँच और एक छः हो जाएगा, यानी कि सिक्सटी फाइव। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, सिक्सटी फाइव आ जाएगा। ऑप्शन देखो कौन सा सही रहेगा, option number C sixty five is the right answer. तो क्वेश्चन काफ़ी आसान था, ऐसे करने पड़ते हैं, ठीक है भाई। तो ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो भाई वीडियो को लाइक कर दो, और पहली बार यदि चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब तो जरूर से कर दो। ये सीरीज हमारी कंटिन्यू रहेगी, इसी तरीके से हम Hindi भी पढ़ेंगे, इसी तरीके से हम English भी कवर करेंगे, gk तो हम कवर कर ही रहेंगे, ठीक है। और लास्ट में क्या बचता है आपका, ये बचता है आपका Reasoning. तो सारे क्वेश्चन हम, सारे के सारे सब्जेक्ट हम यहाँ से कवर कर लेंगे। Maths के भी आपको मैं क्वेश्चन वगैरह करवा दूंगा, ठीक है, प्रैक्टिस कर लेंगे जो आपके इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। तो कुछ भी यहाँ से दिक्कत आने वाली नहीं है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए भाई सभी को जय हिंद, सभी को राम राम, जय हिंद।